जीवन कैसे आगे बढ़ेगा कुछ कहा नहीं जा सकता। चंद्रप्रकाश दमाहे मेहनत और मजदूरी से अपने परिवार की गाड़ी चला रहे थे। वह गोंदिया जिले के सालेकसा तालुका के पोवारी टोला कोटमजूरा गांव का रहने वाला है। दीपावली हर्ष उल्लास और उल्लास का पर्व है, लेकिन इस साल की दिवाली परिवारों के लिए काफी परेशानी लेकर आई।
खेती का काम करके अपनी जीविका चलाने वाले चंद्रप्रकाश की शादी गुनेश्वरी बाई से हुई थी। यशवानी, कंचन और प्राची उसकी तीन कलियां उसकी दुनिया में खिल उठी। घर में दरिद्रता होने के बावजूद भी सुख की कमी नहीं थी। बाद में गुनेश्वरी गंभीर रूप से बीमार हो गई। उनके लिए काम करना असंभव हो गया। फिर भी चांदनी नहीं फीकी। बड़े बड़े जाल लगाकर गाड़ी चलाता रहा। चंद्रप्रकाश का सपना है अपनी बेटियों को अच्छी शिक्षा देना और उन्हें बड़ा अवसर बनाना, लेकिन नियति को इस चांद की रोशनी ज्यादा पसंद नहीं आई। नियति ने आखिरकार अपनी चाल चल दी। एक नवंबर 2021 की सुबह थी। दिवाली का दिन बस एक दिन दूर था। सारा वातावरण चेतना और अच्छाई से भर गया। मजदूर चंद्रप्रकाश अपने घर से खेत में खेती करने गया था। गांव से गुजरते हुए सहरे के घर की दीवार अचानक चांदनी पर गिर गई। उस दीवार के नीचे दबते ही चांदनी बुझ गई। चांदनी फीकी पड़ जाती है। दमा के परिवारों पर बुरी हड्डियां गिरती है। दीपावली की खुशी सैकड़ों मील चली गई। ग्रामीणों ने उन लोगों के परिवारों से मदद की अपील की जिनके घर की दीवार गिर गई है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। सब कुछ गंवाने वाले शोक संतप्त परिवारों की मदद के लिए कोई आगे नहीं आया। दमाहे परिवार की दिवाली अंधेरे में चली गई। बीमार माँ और उसकी तीन जवान बेटियों का क्या होगा? इतना आसान सा सवाल उठा। नेक दिल पत्रकार विजय मानकर ने अखबार में पेश किया दमाहे परिवार का दुख। समाचार पढ़ने के बाद गोंदिया के अपर कलेक्टर राजेश खवले ने इस जरूरतमंद परिवार की मदद करने का फैसला किया। व्हाट्सएप ग्रुप ने अन्य अधिकारियों से मदद के लिए आगे आने की अपील की। अपर समाहर्ता रेशमा माली, अपर समाहर्ता सचिन कलंत्रे, अपर समाहर्ता स्नेहल बर्गे, अपर समाहर्ता नीलिमा धायागुड़े, अपर समाहर्ता संजय शिंदे, उप समाहर्ता प्रतिभा इंगले, उप समाहर्ता विनय गोसावी, उप समाहर्ता मिनज मुल्ला, उप समाहर्ता श्याम घोलप, चेतन गिरासे, डिप्टी कलेक्टर नीलेश अपार ने तुरंत जवाब दिया। यह अधिकारी अगले एक साल तक इस परिवार की मदद करने जा रहा है। वे परिवार में लड़कियों की शिक्षा में भी मदद करेंगे। एक साल बाद दूसरे अधिकारी को जिम्मेदारी लेने के लिए बुलाया जाएगा। इन राजस्व अधिकारियों की संवेदनशील कार्रवाइयों से प्रमाणित है कि मानवता अभी भी जीवित है। इन अधिकारियों ने अंधेरे और केवल अंधेरे वाले परिवारों के जीवन पर प्रकाश डालने का जो काम शुरू किया है वो वाकई काबिले तारीफ है। BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।